विल्कमिक दोस्तों क्या हला आप सब का मैं उम्मीद करता हूँ किया आप सब हैरियेट से होंगे तो भाई सहाब डंकी डे 22 एड सालार डे 21 दोनों की आज थस्डे की इडवांस बुकिंग प्लस बॉक्स ओविस कोलेक्शन का अरली एस्टिमेट आ चुका है तो कल वेडननेस डे पे डंकी प्लस सालार दोनों ने बहुत अच्छा होल्ड करके रखा है यानि के मैं जितना सोच रहाता के फ्ल्म डाउन जाएंगी फ्ल्म बिल्कुल भी डाउन नहीं गई एवन के डंकी तो बिल्कुल डाउन नहीं गई डंकी का तो बहुत ही अच्छा होल्ड रहा और सालार का भी जितना हमने सोचा था भैसा अतना ही होल्ड रहा और लास्त तीनों दिन मैं बोलूँगा कि बिल्कुल फिल्म प्रॉपर जिसे कहते हैं होल्ड रख के कॉलेक्शन कर रही है वैसा ही कर रही है तो यूट्यूब अब वीडियो को रिकॉमेंट नहीं किया करेगा येस पहले क्या होता था ज्यादा व्यूज आये तो यूट्यूब समझता था कि हाँ भी ज्यादा व्यूज है तो भाई था वीडियो को आगे वो शेर करता था recommend करता था now YouTube view से हटकर likes की तरफ आया है और comment की तरफ देखे का कि अगर likes अच्छे है comment अच्छे है दर ही वो वीडियो को recommend करेगा तो वीडियो को like अगर आपके पास time हो तो comment भी ज़रूर का लीजेगा और of course चैनल को subscribe तो आप सबने कर ही लिया होगा now सबसे पहले हम बात करेंगे डंकी की डंकी का भाई सबसे पहले तो आज day 22 है लेकिन मैं आपको कल day 21 की total collection बताता चलूँ तो भाई कल day 21 था third wedding day था morning के अंदर occupancy आई थी 8% की afternoon में occupancy आई थी 11% की normal occupancy थी evening में occupancy भी 11% थी night में occupancy 13% थी same जैसी Tuesday की occupancy थी Tuesday की भी occupancy डाउन नहीं हुई बलके अभी भले ही बिल्कुल एक दो पॉइंट्स का जम था लेकिन फिर भी डाउन नहीं गई यानि के morning में 8% afternoon में 11% evening में 11% night में 13% इसका overall निकला 11% यानि के हमारा criteria तो बहुत ही दूर था उस तक तो पोँच नहीं भाई लेकिन official collection जो आने वाली है जो total collection आई है भाई सब estimated जरा वो देखेगा Monday वाले दिन जब working day start होई थे तो Monday वाले दिन official collection थी 1.5 करोड रोपे Tuesday वाले दिन official collection आई 1.4 करोड रोपे and now भाई सहब कल यानि के हमने total जो रात को early estimate final early estimate बताया था उसके अदर मैंने बोला था के 1.15 जान 1.20 करोड तक जानी चाहिए लेकिन भाई जो total early estimate आया है वो आया है 1.35 करोड का this is amazing literally amazing क्योंकि परसो भाई सहब के तरह Monday मारे दिन 1.5 अगले दिन 1.4 और अगले दिन 1.35 यानि के Tuesday पे 1.40 और कल 1.35 जस पाँच लाग का drop nothing ये कोई drop होता है बिलकुल collections hold पर चल रही है और यही चीज मुझे personally बहुत अच्छी लगी है और यतना नहीं trade के numbers में ये फिल्म लगबग 221 क्रोड की net collection भी कर लेकि जो के एक बहुत अच्छी चीज है अब गईज इतना करने के बाद मतलब के कल का दिन तो बिलकुल परफेक्ट गया अगर मैं आज की बात करूँ तो भाई साब मैंने आपको क्या बता के रखा कि वेडनेस टी जो होता है वो बहुत डेंजरस दिन होता है तो कि वो वरकिंग डे का मिड डे होता है दो उससे पिछले वरकिंग डे होता है दो उससे अगले दिन होते है यह जो दो अगले दिन होते है थस्टे फ्राइडे इन पे फिल्म और ज़दा डाउन होती है और ओकुप है और जो एडवांस बुकिंग है तो आज भी वही रहेगा कर आज भी इतनी collection आती है तो एक बात तो बहुत clearly समझ आ जाएगी कि कल Friday वाले दिन ये फिल्म भाई सहाब 1 करोड से डाउन नहीं जाएगी जो कि personally Monday वाले दिन की collection देखकर मुझे लगा था कि Monday पर अगर 1.5 आया है क्योंकि जिस तरह से पिछले वीक ये डिप ले रही थी क्योंकि पिछले वीक ज़्यादा डिप लिया इस वीक कम डिप लिया फली collection कम है लेकिन ज़्यादा डिप नहीं आया दंकी डे 21 की मूव करेंगे सालार के आज डे 20 पे क्या हो रहा है डंकी का सोरी डे 22 था ओवराल मैं डे 21 बोल रहा था डंकी का डे 22 था और सालार का डे 21 है ओके नाव सालार की तरह मूर करेंगे तो मूव करेंगे सालार का कल बैसा वेडनेस डे पे डे 20 था तो कल बैसा डे 20 के सबसे पहले मैं आपको टोटल कोलेक्शन बताऊँगा तो इस फिल्म की जो औरीजनल एंवी थी तेलगू तेलगू के अंदर से मॉर्निंग में उकुपेंसी आई 13% की आफ्टरनोन में आई 17% की इवनिंग में फिर डाउन हुई सेम जैसा चल रहा है 15% की नाइट में जब लिया और 20% याँ नाइस मतलब कि सेम लास्ट वरकिंग डे में मॉर्निंग में उकुपेंसी कम आफ्टरनोन में ज़्यादा इवनिंग में फिर कम नाइट में ज़्यादा और देख ले मॉर्निंग में 13% आफ्टरनोन में 17% इवनिंग में 15% नाइट में 20% और इसका ओवराल निकला 16% यादि के हमारे करेटीरिय को बीट तो नहीं कर पाई लेकिन आल्मोस्ट उसी के आज़ पास आय इवनिंग में लगबग 11% की उकुपेंची और इस उकुपेंची का अगर मैं ओवराल करू तो भाई साब ये बन जाएगा एक्जैक्ली 10% यानिके ठीक है ठीक है ठीक आ रही है अलर्जी होई भाई साब बड़ी बुरी तरह से सो मैं वीडियो यहां पर एडिट भी उस त अब को ला कर देता हूं तो उसके लिए थोड़ा सा बस आज का दिन आपको वेट करना पड़ेगा यमी भी आज का दिन भी नहीं आज शाम के टाइम क्या पता हम अपने बैक्राउंड में वापस आ जाए और आपको वीडियो प्रॉपर देखने को मैं बस थोड़े से दे 20 तो मंडे वाले दिन भाई सहब ऐफिशल कॉलेक्शन थी 2.4 करोड टी उस्रे ओले दिन ओफिशल कोलेक्शन थी 2.2 करोड एंड कल का भॉफिशल कॉलेक्शन दो करोड आजाए है माई प्र्रडिक्शन 2 करोड से ज्ञाधा ही आएगी बहले हीज़ादा ना हो मानला कि 2.0102 हो जाए लेकिन 2 क्रोड से जादा आएगी लेकिन इतना मैं गैरेंटेट बोल सकता हूँ कि आज कम होने वाली है यानि कि आज भाई सहब सालार कर डेट 21 है और भाई सहब जो इडवांस बुकिंग भी है वो भी 25 लाक रुपे के आसपस है सो आज ये फिल्म डाउन जाएगी लेकिन मैं इतना ज़रूर बोलूगा कि आज इस फिल्म को ज्यादा डाउन नहीं जाना चाहिए लगबग 1.90 क्रोड के आसपस हो अब गैस देखो आपका सवाल डंगी डाउन नहीं जा रही सालार क्यों डाउन जा रही है अब इता के लिए इतना ही होप सब्सक्राइब करो चैनल को सब्सक्राइब करो और अंगली आने वाल इवर्डिम करेंगे थैंक्स फर वाचेंग